चछठा नमपर कोश्अन में A दिया है और वेरिफाई करना है A का ट्रांस्पोज इंटू ये बराबर आई इसका सोलुशन समझिए A का ट्रांस्पोज इंटू A इसका मान निकालना है A का ट्रांस्पोज याणि रो को कोलम में लिखतेंगे कौस अल्फा second row को second column में minus sin alpha cos أل pron एक का transpose हो गया into e जैंक है बैसे लिख दीजे cos alpha minus sin alpha sin alpha cos alpha अब गुना का trick तो यही होता है row से column में कि इरो हो गया मैं कॉलम हो गया सी न इम जो जोल इस तो अब आई यह गुना किया जाक और इससे हिसमें गुना होगा तो पहिल का रॉ बनेगा ौ पहिलल के सभी करने इससे हिसमें कहो से कोस इसक्वार अल्फा अधर इससे इसमें होता है, plus sin square alpha, यह हो गया, इससे second में, cos alpha into sin alpha, plus minus sin alpha into cos, ऐसे गुना होता है, second से इसमें, minus sin alpha into cos alpha, यह बन गया, अब इसी तरह second वाला चुछा करेंगे, तो बनेगा second इससे first में कीज़े sin alpha into cos alpha sin alpha cos alpha plus second से इसमे cos alpha into minus sin alpha अब इसी से इसमें कीज़े sin alpha में sin alpha से sin square alpha cos alpha में cos alpha से cos square alpha कुल मिलाकर e1 हो जाता है plus minus से कटके 0 हो जाएगा नीचे भी कटके 0 हो जाएगा जुटके 1 हो जाएगा यानि किसके वदाबर होगे आई के और यहीं आपको verified करना है चटा का दूसरा same वैसा ही है same to same इसमें भी आपको solution करना है तो पहले आप a का transpose into a का मान निका लिए a के transpose में row कोलूम में लिखा जाएगा sin alpha कौस alpha minus cos second row second कोलूम में इससे गुना करना होगा इसी a में a मतलब sin alpha कौस alpha minus cos alpha sin alpha नियम होता है row से कौलूम में गुना होगा तो गुना के लिए आसानी से पहलका से गुना करना है पहलका बनेगा इससे first में कीजिए sin में sin से sin square alpha इससे इसमें cos square alpha इससे second में sin alpha cos alpha और इससे इसमें minus cos alpha into sin alpha अब आज़े इस second r2 इससे इसमें कर रहे है cos alpha into sin alpha इससे इसमें sin alpha into minus cos alpha इससे इसमे cos square alpha plus sin से इसमें sin square alpha कुल मिलाकर one zero zero one आया यह तो one हो जाता है कटके zero हो जाएगा इसे ही यानि किसके बराबर आगे आई के और यहीं आपको verified करना था